Hello Guys, कैसे हैं आप सभी। दोस्तों आज की इस वीडियो में जिस प्रॉब्लम के बारे में मैं बात करने वाला हूं बहुत ही कॉमन सा प्रॉब्लम है, लगभग इसके बारे में सभी को पता ही होगा, लेकिन फिर भी कुछ लोग हैं जिनको इसके बारे में पता नहीं है। और अगर आप इसके बारे में जानते भी होंगे फिर भी अगर आप अपने Honor Score को जल्दी से जल्दी इंप्रूव करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देख लीजिए कि बहुत ही छोटा सा वीडियो रहेगा, लेकिन इन्फॉर्मेशन आपको बहुत सारा देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ अगर आपको पता नहीं है ये प्रॉब्लम आपके में क्यों आ रहा है मैच मेकिंग के दौरान और आप अपना मैच कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, तब भी आपके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। और गाइस आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए मैं अपना सेकंड आईडी ओपन किया हुआ हूँ और इसमें मैं एक प्रॉब्लम आपको दिखाता हूँ। अगर इसके बारे में अगर आपको पता नहीं होगा तो यहाँ पर देखो, जैसे मैं अपना CS Rank मैच लगाना चाहा तो यहाँ पर एक एरर आ जा रहा है कि हमारा Honor Score 90 से कम है और हम अपना मैच मेकिंग नहीं कर सकते, हम मतलब सोलो मैच मेकिंग नहीं कर सकते। इसके लिए हम लोग को कोई अदर मोड को सेलेक्ट करना पड़ेगा और यहाँ पर कंफर्म का एक ऑप्शन आ रहा है। अगर आपके CS Rank में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है या फिर रैंक मैच में, बैटल रॉयल रैंक मैच में भी ऐसा प्रॉब्लम आता है जब स्कोर एटी से कम हो जाता है, ठीक है, मेरा 90 से कम है, ये स्कोर क्या होता है ये भी मैं आगे चल के आपको बताने वाला हूँ। मेरा 90 से कम है, इस कारण से CS Rank बस में ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है जब भी मैं CS Rank को लगाने जा रहा हूँ। लेकिन अगर आपके रैंक मैच में आ रहा होगा ऐसा प्रॉब्लम तब भी ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। तो जैसे ही आप CS Rank पे क्लिक करोगे या फिर रैंक पे क्लिक करोगे इस तरीके का नोटिस आ जाता है और हम लोग को मैच लगाने नहीं देता है, मतलब वो वाला मोड खेलने नहीं देता है। ऐसा प्रॉब्लम हम लोग को क्यों दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर देखो साफ साफ लिखा हुआ है नाइनटी से कम है, ठीक है। अगर ऐसा ही आपके में कोई ना कोई नंबर लिखा रहेगा, सिक्सटी से कम होगा या फिर एटी से कम होगा या फिर नाइन्टी से कम होगा, ऐसा नंबर यहाँ पर दिखाई देगा। तो इसका मतलब क्या है वो सबसे पहले हम देख लेते हैं। तो इसको मैं क्लोज करता हूँ और उसके बाद दोस्तों आपको अपना प्रोफाइल ओपन कर लेना है। यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड ऊपर में प्रोफाइल ओपन करोगे, उसके बाद इसमें लास्ट में यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में ही ऑप्शन मिलेगा Honor Score का, इसमें हम लोग को जाना रहता है। इसमें जाएंगे तो हमारा स्कोर यहाँ पर शो होगा, मेरा अठासी दिखाई दे रहा है। तो ये दिखाई दे रहा था बिलो नाइन्टी दिखाई दे रहा था, मतलब अठासी नाइन्टी से कम है, इसी कारण से हम लोग का CS Rank नहीं लग पा रहा है। यही स्कोर अगर आपके में अस्सी से कम हो जाएगा तब आपका बैटल रॉयल रैंक नहीं लगेगा, अगर साठ से कम हो जाएगा तो कोई भी स्क्वाड मैच आपके में नहीं लगेगा। तो इस स्कोर को आपको इंप्रूव करना पड़ेगा। ये हंड्रेड रहता है तो सभी मैच मेकिंग अच्छे से होता है। अगर आप नाइन्टी से ऊपर कर लेते हो CS Rank अच्छे से मैच मेकिंग होना शुरू हो जाएगा, अस्सी से ऊपर कर लेते हो बैटल रॉयल अच्छा हो जाएगा, और अगर साठ से ऊपर कर लेते हो तो आपका कोई भी डुओ या फिर स्क्वाड मैच भी लगना शुरू हो जाएगा। तो ये स्कोर हम लोग का कम क्यों हुआ है उसको हम लोग देखना चाहते हैं। यहाँ पर स्कोर हिस्ट्री करके ऑप्शन है, इसमें हम लोग को क्लिक करना है और यहाँ पर स्कोर हम लोग को दिखाई दे देगा क्यों हम लोग का स्कोर कम हुआ है। तो यहाँ पर सिक्स सिक्स पॉइंट करके दो बार कटा है मेरा, क्योंकि यहाँ पर देख लीजिए मैं फोर्स क्विट किया हुआ था, स्कोर अपना जानबूझ करके मैं कम करने के लिए फोर्स क्विट कर दिया था। मतलब गेम खेलते समय अगर आपका इंटरनेट चला जाता है जिसकी वजह से आपका गेम बैक हो जाता है, या फिर आप खुद ही बैक करके अपने गेम से बाहर आ जाते हैं अगर स्क्वाड मैच खेल रहे हैं रैंक में, तो अब आपका ऐसे स्कोर माइनस होते जाएगा। तो आपको कभी भी बैक नहीं करना है, या फिर इंटरनेट स्लो है उसकी वजह से भी आपका बैक नहीं होना चाहिए।
या फिर किसी के साथ भी मिसबिहेव नहीं करना है, मतलब किसी को गाली वगैरह नहीं देना है या फिर टीम अप वगैरह नहीं करना है। ऐसे करेंगे तो आपका स्कोर धीरे धीरे घटने लगता है। शुरू में दो तीन मैच में नहीं घटता, लेकिन उसके बाद घटना शुरू हो जाता है। तो अगर आपके में माइनस हो चुका है स्कोर और इस तरीके से आपके में एरर आ रहा है तो इसको सॉल्व कैसे करना है उसके बारे में सबसे पहले हम देख लेते हैं। तो इसको सॉल्व करने के लिए दोस्तों आपको यहीं पर आना है और आप चाहें तो इसका इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हैं। यहाँ पर पूरा पूरा इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि हम लोग इसको इंप्रूव कैसे कर सकते हैं, लेकिन मैं नॉर्मल सी बात आपको बता देता हूँ। आपके में जो मैच नहीं लग रहा है उसको छोड़ करके बाकी मैच को आपको खेलना है, फिर आपका Honor Score ऑटोमेटिक इंप्रूव होने लगेगा। जैसे मेरे में बैटल रॉयल रैंक अभी लग रहा है, बैटल रॉयल रैंक में खेल सकता हूँ, सोलो खेलूँ या फिर डुओ स्क्वाड कुछ भी खेलूँ, लेकिन धीरे धीरे करके हम लोग का स्कोर जो है इंप्रूव होना शुरू हो जाएगा। और अगर आपके में बैटल रॉयल रैंक भी नहीं लग रहा है, CS Rank भी नहीं लग रहा है, तो आप क्लासिक मैच खेल सकते हैं, सीएस क्लासिक या फिर बैटल रॉयल क्लासिक, इन दोनों में ही आपका स्कोर धीरे धीरे प्लस होने लगेगा। और अगर आपका एक ही दिन में प्लस नहीं हो पा रहा है तो आप एक दो दिन तक खेलेंगे तो हर रोज इसका स्कोर प्लस होने का एक लिमिट भी रहता है। आज में अगर नहीं हो पाया तो कल भी मैच खेलेंगे तो और बहुत ही जल्दी से आपका इंप्रूव हो जाएगा। जैसे मैं एक मैच अभी लगा करके दिखाता हूँ, आप कोई भी मैच खेलेंगे तो आपका बोया करना जरूरी नहीं है, बस आपको खेलना जरूरी है, भले ही आप हारें या जीतें, लेकिन आपको बैक नहीं करना है, आपका इंटरनेट स्लो नहीं होना चाहिए और किसी को गाली वगैरह नहीं देना है। उसके बाद आपका स्कोर इंप्रूव ही होगा, माइनस नहीं होगा। जैसे लोन वुल्फ में मैच लगाया, इसको मैं पूरा पूरा खेलूंगा, ठीक है, इसको मैं फास्ट कर देता हूँ यहाँ पर से वीडियो। तो देखो यहाँ पर मेरा बोया हो चुका है। अब देखते हैं हम लोग का Honor Score प्लस होता है या फिर नहीं होता है। तो उसके बाद मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा और उसके बाद लॉबी पे मैं चला जाता हूँ। अब यहाँ पर देखो मेरा 88 स्कोर था, अभी 89 हो चुका है। और स्कोर हिस्ट्री में भी जा करके चेक करेंगे तो वन प्लस हो चुका है हम लोग का स्कोर में। मतलब आपको लगभग 10 स्कोर का जरूरत है तो 10 मैच लगभग खेलना पड़ेगा। लेकिन ये अलग अलग मैच में अलग अलग स्कोर मिलता है। जैसे कि आप CS Rank खेलते हैं, CS Rank तो वैसे बैन है, अगर आप बैटल रॉयल रैंक खेलते हैं या फिर बैटल रॉयल क्लासिक खेलते हैं, वो ज्यादा टाइम का होता है, उसमें स्कोर दो या फिर तीन प्लस हो सकता है। और जैसा आपका परफॉर्मेंस रहेगा उस हिसाब से प्लस होता है। बस आपको बैक नहीं करना, नहीं तो बैक करेंगे तो आपको उल्टा माइनस हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इजिली अपने स्कोर को प्लस कर सकते हैं। अगर आपका स्कोर बहुत ही ज्यादा घट चुका है, सिक्सटी से भी कम हो चुका है, तब आपको इसको प्लस करने में लगभग दो से तीन दिन तक समय लग सकता है, तब तक आपको दूसरा मैच ही खेलना पड़ेगा। तो स्कोर को अगर आपको जल्दी से जल्दी इंप्रूव करना है दोस्तों तो यही कुछ टिप्स हैं। आपको मेन बात का ध्यान रखना है कि आपको कभी भी बैक नहीं करना है गेम से और कभी भी आपके इंटरनेट स्लो के कारण बैक नहीं होना चाहिए, क्योंकि स्कोर तो एक दो ही प्लस होता है, लेकिन अगर बैक कर दिए तो उस सिचुएशन में हम लोग का फोर टू सिक्स स्कोर तक माइनस हो सकता है। सो I hope दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए गाइज अब मिलते हैं हमारे किसी और नए वीडियो में। अभी के लिए सभी को बाय बाय।